नमस्कार, मैं आचार्य Pankaj Shastri ज्योतिष के इस कार्यक्रम में सभी सिंह राशि के जातकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। उपस्थित हुआ हूं सिंह राशि का मासिक राशिफल मई 2023 को लेकर के। मई के महीने में सिंह राशि के ग्रह गोचर स्थिति में नवग्रहों की कैसी स्थिति रहेगी और इनका प्रभाव आपके ऊपर कैसा रहेगा, क्या-क्या बड़े परिवर्तन आपको मई में देखने को मिल सकते हैं। बात हम आपके स्वास्थ्य की करेंगे, नौकरी, व्यवसाय, कामकाज की करेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति का भी विश्लेषण करेंगे और क्या-क्या उतार चढ़ाव सिंह राशि के जातकों को मई के माह में देखने को मिलेंगे, इनसे आपको अवगत कराएंगे। साथ ही बताएंगे कौन सी तारीखें मई की आपके लिए शुभ तारीखें रहेंगी और कौन सी तारीखों में आपको सतर्क सावधान रहना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, राशिफल का कार्यक्रम शुरू करें। उससे पहले आप सभी दर्शकों को बता दें, ये राशिफल हमने आपकी जन्म राशि चंद्र राशि पर तैयार किया है। इस राशिफल को आप लग्न कुंडली व सूर्य राशि से न देखें। तो चलिए सबसे पहले हम नवग्रहों की स्थिति देखते हैं, आपके गोचर में कैसी नवग्रहों की स्थिति बन रही है। सिंह राशि के जो स्वामी हैं, स्वामी ग्रह हैं आपके लिए सूर्यदेव, सूर्यदेव, बुधदेव, गुरु और राहु, चार ग्रहों की युति आपके लिए भाग्य भाव में बनी हुई है। नौवें भाव के अंतर्गत मेष राशि में शुक्रदेव वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। दसवें भाव के अंतर्गत मंगलदेव रेगुलर इनकम के हाउस में स्थित है, यानी आय भाव में ग्यारहवें भाव में mithun Rashi में संचरण कर रहे हैं और शनिदेव कुंभ राशि के अंतर्गत सातवें भाव के अंतर्गत आपके लिए स्थित है। केतु की बात करें तो केतु तुला राशि में पराक्रम के भाव में तीसरे भाव में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा की बात हम बाद में करेंगे। ये तो आपकी एक स्थिति कुछ इस तरह की बन रही है। इसी ग्रह गोचर स्थिति में कुछ ग्रहों का परिवर्तन होगा। मई के महीने में अपनी राशियां परिवर्तन करेंगे, जिनमें सबसे पहला परिवर्तन होगा शुक्रदेव का। 2 मई को शुक्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे, वृषभ राशि को छोड़ करके mithun Rashi में प्रवेश करेंगे, लाभ भाव में स्थित होंगे आपके लिए। 10 मई को मंगलदेव का राशि परिवर्तन होगा, मंगलदेव राशि परिवर्तन कर mithun राशि को छोड़ करके कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और आपके लिए व्यय भाव में स्थित होंगे। लेकिन यहाँ पर ये मंगल की नीच राशि है, इसलिए इस भाव से संबंधित विशेष सतर्कता सावधानी आपको बरतनी होगी। 15 मई को सूर्यदेव का राशि परिवर्तन, सूर्यदेव मेष राशि को छोड़ करके वृषभ राशि में स्थित होंगे, 10वें भाव में स्थित होंगे, कर्म भाव में। निश्चित ही यहाँ आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। और 15 तारीख को ही बुधदेव जो कि वक्र गति से संचरण कर रहे थे, अब मार्गी गति से संचरण करने लगेंगे। ये आपकी संपूर्ण ग्रह गोचर स्थिति है। वही बात हम चंद्रमा की करें तो मित्रों, चंद्रमा बहुत ही गतिशील ग्रह हैं। चंद्रमा 2 से सवा दो दिन के भीतर अपने राशि परिवर्तन कर देते हैं। चंद्रमा जब भी शुभ ग्रहों के साथ होते हैं, शुभ भावों में होते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें अच्छा लाभ देने का कार्य करते हैं। लेकिन वही चंद्रमा जब क्रूर ग्रहों के साथ होते हैं, पापिक ग्रहों के साथ होते हैं, जन्म पत्रिका के 6, 8, 12 भाव में संचरण करते हैं तो कहीं ना कहीं नकारात्मक स्थितियां भी पैदा करते हैं और फलस्वरूप एक महीने के भीतर 6 से 8 दिन हम सब के जीवन में, आपके हों या हमारे, हम सबको ऐसे अवश्य देखने को मिलेंगे जब हमें मानसिक अशांति, अज्ञात भय, किसी न किसी प्रकार की चिंता, शारीरिक थकावट, घर हो आपका कार्य क्षेत्र हो, तो कहीं ना कहीं झगड़े का व कलह कलेश का वातावरण आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो कौन सी ऐसी तारीखें सिंह राशि के जातकों के लिए बनती हैं, इन पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताएंगे शुभ तारीखें। तो मई माह में सिंह राशि के जातकों के लिए 2, 3, 6, 7, 8, 9, 19, 20, 23, 24, 29 और 30 मई शुभ तारीखें रहेंगी। वहीं 4, 5, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 26 और 27 मई को आपको विशेष रूप से सतर्क सावधान रहना होगा। शेष तारीखें आपके लिए सामान्य तारीखें रहेंगी। अब इस ग्रह गोचर स्थिति के बीच सबसे पहला विश्लेषण करते हैं सिंह राशि के जातकों के स्वास्थ्य का। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो यदि आप सिंह राशि के जातक हैं, स्वास्थ्य के मामले में आपके लिए अच्छी स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। कहीं ना कहीं जो आपकी समस्याएं हैं स्वास्थ्य को लेकर के, विशेषकर सिंह राशि के जातक पेट से संबंधित विकारों से परेशान होते हैं, तो कहीं ना कहीं अब आपको रिलीफ मिलेगा, शांति मिलेगी। लेकिन कुछ बातों का आप जरूर ध्यान रखिएगा। खान पान पर विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, खान पान का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, शुद्धता का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और यदि मद्य आदि पदार्थों का सेवन करते हैं, यानी किसी भी नशीली वस्तु का सेवन करते हैं, तो नशीले पदार्थों के सेवन को करने से आपको अवश्य बचना है। प्रतिदिन सूर्यदेव को जल चढ़ाना, देवगुरु बृहस्पति की आराधना करना, भगवान शिव की आराधना करना विशेष लाभप्रद सिंह राशि के जातकों के लिए रहेगा। बात आपके कर्म भाव की करें तो प्रिय दर्शकों, कर्म भाव जन्म पत्रिका में 10वां भाव होता है और सिंह राशि के जातकों के लिए कर्म भाव के स्वामी शुक्रदेव बनते हैं। शुक्रदेव प्रथम 2 दिन कर्म भाव में ही स्थित होंगे, उसके उपरांत लाभ भाव में संचरण कर जाएंगे, जबकि सूर्यदेव, देवगुरु बृहस्पति, बुध और राहु भाग्य भाव में स्थित है। अंतिम 2 सप्ताहों में सूर्यदेव कर्म भाव में संचरण करेंगे तो निश्चित ही लाभ देने का कार्य करेंगे। प्रथम 2 सप्ताह सामान्य स्थिति रहेगी सिंह राशि के जातकों के लिए कार्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से, लेकिन जो अंतिम 2 सप्ताह हैं कार्य क्षेत्र में आपको तेजी देखने को मिलेगी, अच्छी प्रगति देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं जितनी भी चिंताएं आप कार्य क्षेत्र को लेकर के कर रहे थे वो चिंताएं आपको समाप्त होती हुई नजर आ रही होंगी और कहीं ना कहीं अच्छी स्थितियां बनती हुई दिखाई दे रही हैं। सिंह राशि के ऐसे जातक जो नौकरी पेशा से जुड़े हुए हैं, विशेषकर सरकारी क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, अंतिम 2 सप्ताहों में आपको अचानक से लाभ देखने को मिलेगा, अचानक से परिवर्तन आएगा कार्य क्षेत्र में।
स्थानांतरण के योग जरूर बन रहे हैं, लेकिन साथ साथ पदोन्नति के योग भी बन रहे हैं। प्रमोशंस इत्यादि आपको देखने को मिल सकते हैं और अपने स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण के योग भी आपके लिए अवश्य बन रहे हैं। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। जल्दबाजी करने से आपको अवश्य बचना है। और मंगलदेव जो कि नीच राशिगत होंगे बारहवें भाव में, तो अपने आत्मविश्वास पर कंट्रोल रखिएगा, यानी ओवर कॉन्फिडेंस से आपको जरूर बचना है। वैसे कार्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से अच्छी स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। वहीं हम इनकम की बात करें तो इनकम का भाव ग्यारहवां भाव होता है और सिंह राशि के जातकों के लिए इनकम के स्वामी बुधदेव बनते हैं और बुधदेव भाग्य भाव में स्थित हैं। यहां पर दस दिन तक मंगलदेव का संचरण रहेगा, उसके उपरांत मंगलदेव व्यय भाव में चले जाएंगे, खर्चों के भाव में स्थित हो जाएंगे। निश्चित ही खर्चों के मामले में सिंह राशि के जातकों को बहुत सतर्क सावधान रहना होगा। यदि आप सिंह राशि के जातक हैं, शेयर मार्केट, सट्टा, लॉटरी इत्यादि के कार्य क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं या ऐसा कोई कार्य करते हैं, शॉर्टकट तरीकों को अपनाते हैं, तो अचानक से बड़ी हानि आपको देखने को मिल सकती है। इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। यदि बड़ी हानि से बचना है तो इन सभी क्षेत्रों से कुछ समय दूरी अवश्य बनाइएगा। साथ ही खर्च आपके अनायास बढ़ेंगे, अचानक से खर्चों में बढ़ोतरी होगी और कुछ खर्चे आपके, इसलिए जब भी आप धन का आदान प्रदान करें या धन से संबंधित कोई भी कार्य हो तो बहुत सतर्क सावधान आपको रहना होगा। खर्च आपके बहुत बढ़ने वाले हैं, अपने खर्चों पर नियंत्रण लगाने की आवश्यकता आपको पड़ेगी। तो इन बातों का मई के महीने में जरूर ध्यान रखिएगा। अत्यधिक खर्च बढ़ सकते हैं, कार्य क्षेत्र में जल्दबाजी करने से बचिएगा, अपनी वाणी पर नियंत्रण लगाने की आवश्यकता आपको पड़ेगी। और यदि आप सट्टा, लॉटरी इत्यादि से जुड़े हुए हैं तो बड़ी हानि देखने को मिल सकती है। मई का माह आपके लिए लाभप्रद हो, यही हम प्रार्थना करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। और ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। नंबर आपको ये स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे, तो ये हमारे ऑफिशियल नंबर है।